Okay guys, तो आज के पहले वीडियो में आप सबका स्वागत है। अगर आपने कल के इन वीडियोस को नहीं देखा है, कल परसों के वीडियोस, इन वीडियोस को, तो चैनल पर आपको मिल जाएंगे इजीली, आप जा करके देख सकते हो। आज का वीडियो जो है थोड़ा अलग होने वाला है। खैर बात करते हैं वीडियो के बारे में, आपको थंबनेल देख करके तो समझ में आ ही गया होगा। आज हम बात करने वाले हैं Deepak Nitrite के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसका मार्केट कैप। Deepak Nitrite, ये देख सकते हो इसका मार्केट कैप 29,134, मोटा मोटा पकड़ लो 30,000 करोड़ का मार्केट कैप है। और एक मिड कैप कंपनी है, ठीक है। और मिड कैप कंपनी का मतलब आप समझते ही हो कि इसमें जो है रिस्क होता है, लेकिन स्मॉल कैप के कंपैरिजन में कम होता है एंड रिस्क के साथ इसमें रिवॉर्ड भी होता है, ठीक है। तो जो भी है, इस वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Deepak Nitrite के बारे में कि Deepak Nitrite के टेक्निकल्स में एक मुझे अपॉर्चुनिटी दिख रही है और वो टेक्निकल्स में जो अपॉर्चुनिटी है वो किन के लिए है, क्या लॉन्ग टर्म के लिए है, क्या शॉर्ट टर्म के लिए है। तो देखो मेनली तो वो शॉर्ट टर्म के लिए है, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ मैं किस में हूँ, तो मैं उसे शॉर्ट टर्म की तरह से देख रहा हूँ, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म देखना चाहते हो तो उसमें आप लॉन्ग टर्म देख सकते हो। मैं आपको बता दूंगा कि किस तरह से जो है आपको लॉन्ग टर्म में प्लान करना है, क्या करना है। बाकी लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों ही देखा जा सकता है, बट मैं शॉर्ट टर्म को ज़्यादा मतलब ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मुझे लग रहा है शॉर्ट टर्म में, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, इस वीडियो में हम Deepak Nitrite के थोड़े से फंडामेंटल्स को देखेंगे, बिल्कुल थोड़े से फंडामेंटल्स को देखेंगे एंड टेक्निकल्स को थोड़ा ज़्यादा देख लेंगे। अगर आप ये सोच रहे हो कि यार आपने तो बोला शॉर्ट टर्म के बारे में बात करेंगे और लॉन्ग टर्म के बारे में भी बात करेंगे, तो लॉन्ग टर्म में तो यार बिजनेस भी आता है। तो देखो अगर आपको Deepak Nitrite में लॉन्ग टर्म में जाना है तो आपने बिल्कुल सही सोचा है कि बिजनेस भी आता है। तो बिजनेस कहाँ से पता चलेगा? तो यार देखो अगर आप <clears throat> sorry अगर आपको बिजनेस पता है then it's very good, अगर आपको बिजनेस पता है बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आपको बिजनेस नहीं पता या आपको बिजनेस फंडामेंटल्स दोनों ही आपने नहीं देखा है या फिर आपको बिजनेस फंडामेंटल्स दोनों को ही डिटेल में समझना है, ठीक है, तो मैंने चैनल पे ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है Deepak Nitrite के ऊपर, तो उस वीडियो को अगर आप चाहो तो जा करके देख सकते हो। मैं एक बार वीडियो निकाल लेता हूँ, कहाँ है वो वीडियो। ओके, सो यहाँ पे देख सकते हो मैंने अराउंड टू दो महीने पहले, टू मंथ्स पहले मैंने ये वीडियो बनाया था Deepak Nitrite के ऊपर। 22 मिनट का वीडियो है, काफ़ी डिटेल्ड वीडियो है। इसको अगर आप चाहो तो जा करके देख सकते हो। आई बटन पे मैं लिंक डाल रहा हूँ एंड वीडियो के एंड स्क्रीन में भी आपको कार्ड मिल जाएगा। ऑनेस्टली बोलूंगा अगर लॉन्ग टर्म में आपको जाना है तो डेफिनेटली इस वीडियो को देखना। शॉर्ट टर्म में जाना है तो चाहो तो देख सकते हो, बट शॉर्ट टर्म के लिए बिजनेस उतना इंपॉर्टेंट होता नहीं है, लेकिन हाँ लॉन्ग टर्म के लिए मैं ऑनेस्टली बोलूंगा जरूर देखना, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा फंडामेंटल के ऊपर बात कर लेते हैं। अगर आप क्वार्टर्स देखोगे तो यहाँ पे जो है क्वार्टरली रिजल्ट थोड़े से खराब रहे थे, ठीक है, एंड इसी के वजह से स्टॉक गिरा भी था काफ़ी। बट अगर आप यहाँ पे देखोगे, मैं आपको सबसे पहले प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में लेकर के आता हूँ, तो इसके जो सेल्स हैं, ठीक है, वो आ, काफ़ी हद तक कंसिस्टेंट ग्रोथ है, कंसिस्टेंट ग्रोथ है। पहले थोड़ा कम ग्रोथ होता था, लेकिन उसके बाद जो ग्रोथ है वो बढ़ा एंड काफ़ी अच्छा ग्रोथ है इसके सेल्स में। अगर आप देखोगे लास्ट में, मतलब ये मार्च 22-23 में तो कुछ खास ग्रोथ आपको दिखेगा नहीं, लेकिन फिर भी देखोगे तो अच्छा ग्रोथ है। और आ, मतलब आ, खासकर प्रॉफिट में आपको ग्रोथ नहीं दिखेगा। क्यों? इसका रीज़न है मार्जिन कि, कि इसने सेल्स में तो कोई दिक्कत नहीं होने दिया, सेल्स काफ़ी अच्छे से ही ग्रो किया है, 900 करोड़ बढ़ा है सेल्स, बट यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो घट चुका है। उसका रीज़न है ओपीएम मार्जिन जो है, मार्जिन यहाँ पे क्यों घटा अब आपको पता ही है यार, इन्फ्लेशन ये वो बाकी एक ही बात है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है 24 से 16% का मार्जिन, 8% का मार्जिन ड्रॉप आया एंड इसी वजह से जो है प्रॉफिट में भी ड्रॉप आया और इसी वजह से आप देखोगे तो नेट प्रॉफिट भी लगभग आ, मतलब कह सकते हो 200 करोड़ के आसपास चला गया, 1067 से 852 के आसपास आ चुका है और EPS, net profit, profit before tax सब कुछ गिरा है, ठीक है। तो आ जाता है कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ पे। तो अगर आप सबसे पहले देखोगे सेल्स ग्रोथ तीन साल का एंड पाँच साल का, तो तीन साल का पाँच साल का सेल्स ग्रोथ इज फंटास्टिक, बहुत अच्छा है। अगर आप ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का देखोगे तो सत्रह ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का जो सेल्स ग्रोथ है वो सेवनटीन है। ये मुझे ओके ओके लगा, ठीक है, एकदम ही ओके ओके लगा। इग्नोर करना उस आवाज़ को। uh, एकदम ओके ओके क्यों लगा? क्योंकि यार अगर ये ट्वेंटी के ऊपर रहता फिर भी मैं बोलता चलो यार ठीक है, लेकिन हाँ मैंने जैसे बोला कि थोड़ा सेल्स इफेक्ट हुआ है, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट इफेक्ट हुआ है, ठीक है। तो अगले में, अगले क्वार्टर में मेरे हिसाब से ये अच्छा परफॉर्म करेगा और उसमें कोई डाउट नहीं है, मुझे डाउट नहीं है। बाकी यार आप अपना एनालिसिस देखना, कोई रिकमेंडेशन तो मैं नहीं दे रहा। तो देखो यार सेल्स ग्रोथ अगर ये जो है 25 या अगर मान लो 24-23 के आसपास भी रखता है ना, 23% के आसपास ये रखता है, तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है। बाकी अगर 25 के ऊपर रखता है तो वेरी गुड। प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो आ, सही था, कोई दिक्कत नहीं था, प्रॉफिट ग्रोथ इज ओके, लेकिन ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स में प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो ओके भी नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव प्रॉफिट ग्रोथ आ चुका है, मतलब यहाँ पे जो प्रॉफिट ग्रोथ नहीं किया है, डिक्लाइन किया है। तो ये क्यों किया, मैंने आपको बताया मार्जिन की वजह से। तो ये अगर आपको लग रहा है प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव है, रिस्क है क्या, तो मेरे हिसाब से प्रॉफिट ग्रोथ अगर आप नहीं भी देखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सेल्स ग्रोथ के साथ ये प्रॉफिट ला देगी कंपनी। और स्टॉक प्राइस के बारे में हम बात करते नहीं है। एंड आरओई अगर आप देखोगे कंपनी का आरओई पाँच साल का तीन साल का, तो फैंटेस्टिक आरओई, बहुत अच्छा आरओई है, बहुत अच्छा कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ भी है तीन साल का पाँच साल का, बट वही ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स में जो प्रॉब्लम है वो हर जगह पे है। यहाँ पे भी थोड़ा सा आप कह सकते हो आरओई ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स में नीचे आ चुका है। तो फिर भी मैं इसे गुड कहूंगा, मैं इसे वेरी गुड नहीं कहूंगा, बहुत अच्छा मैं नहीं कहूंगा कि इसका आरओई है, बट आरओई अच्छा है। लेकिन ये सब जो नंबर्स थे थर्टी टू, थर्टी टू, ये सब बहुत अच्छे नंबर्स हैं। उसी तरह से यहाँ पे भी मैंने कहा था कि ये सब नंबर्स बहुत अच्छे नंबर्स हैं एंड ये जो है ये ओके ओके सा है, ठीक है। एंड uh, जहाँ तक बात रही आगे की, तो आगे कंपनी को खास खास प्रॉब्लम होगा नहीं, ठीक है, कंपनी रिकवर कर लेगी, उसका टेंशन नहीं है। तो ठीक है, मैंने फंडामेंटल्स थोड़े से डिस्कस कर दिए, बाकी और भी अगर आपको ये सब बैलेंस शीट, इन्वेस्टर, क्वार्टर्स ये सब देखना है तो उस वीडियो में जा करके देख सकते हो। टेक्निकल्स पे आ जाते हैं डायरेक्टली। अब देखोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो यहाँ पे जो है एक्चुअल, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ एक कप एंड हैंडल पैटर्न, ठीक है। अगर आप इसे इस तरह से लोगे तो कप एंड हैंडल पैटर्न, और एक सेकंड वेट, ओके सो अगर आप इसे इस तरह से लोगे तो एक कप एंड हैंडल पैटर्न जिसमें कि आप दो हैंडल बन रहा है, ठीक है, cup with cup with two handles, ठीक है, टू हैंडल्स। और अगर आपको पता हो तो कप विथ टू हैंडल्स जो है ये एक बहुत अच्छा पैटर्न होता है, बुलिश पैटर्न होता है। एंड जब कप के साथ दो हैंडल्स होते हैं इसका मतलब उसका एक्यूरेसी भी बढ़ जाता है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कप एंड हैंडल पैटर्न बना, बनने के बाद क्या हुआ आप वो देखो, बनने के बाद ये ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे पीछे जाओगे तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ये रुका था, है ना, इसी जगह पे ये रुका था पहले भी, वहीं पे ये फिर से रुका। एंड ये जो रेजिस्टेंस है इसने इसे नीचे भेज दिया। क्या करने भेजा है भाई, तो इसने इसे रिटेस्ट करने के लिए भेजा है कि कप एंड हैंडल पैटर्न बना, ठीक है। बनने के बाद दो हैंडल्स बने, देखो पहला तो कप एंड हैंडल पैटर्न बना, ये पहला पॉजिटिव पॉइंट, दो हैंडल बने, ये दूसरा पॉजिटिव पॉइंट, रिटेस्ट करने आया है यहाँ पे ये तीसरा पॉजिटिव पॉइंट, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है आ, मतलब अभी मार्केट का सेंटिमेंट जो है, जो बुलिश सेंटिमेंट है, बुल मार्केट जो है, ये चौथा पॉइंट भी मैं काउंट करवा सकता हूँ आपको, क्योंकि इस तरह के सिनेरियोज में स्टॉक भागते हैं, स्टॉक नीचे नहीं आते ज़्यादातर, ठीक है। अगर आ, मैं थोड़ा और पीछे चलूँ चार्ट में तो आपको आ, एक लाइन दिखेगा इस तरह से, एक ब्लैक कलर का डॉटेड लाइन, वर्टिकल लाइन, ये क्या चीज़ है? तो यहाँ पे आप देखोगे तो मैंने इसी जगह पे वीडियो बनाया था, आप देख सकते हो, यहाँ पे डेट भी चेक कराऊंगा मैं, आप सिनेरियो देख सकते हो। और आपको अगर लास्ट कैंडल डिफरेंट दिख रहा होगा, क्यों? क्योंकि मार्केट मैंने ओपन मार्केट में ये वीडियो बनाया था, आप टाइम भी देख सकते हो। और मैं आपको डेट दिखाता हूँ, ये देखो ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल का डेट है, एंड ये जो डेट है ये भी देखो, ये इलेवेंथ ऑफ अप्रैल है, मतलब मैंने नेक्स्ट डे अपलोड किया था वीडियो को, तो ये इस दिन मैंने वीडियो बनाया था। एंड अगर मैं कहूँ कि कुछ हद तक मैंने बॉटम पे ही जो है वीडियो बनाया था, एकदम बॉटम नहीं था लेकिन हाँ बॉटम के अंदर ही था, और यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा था। ये तो सिंपल बात है यार, ज़्यादा लॉजिक लगाना भी नहीं था, मैंने बताया था कि ये बढ़ेगा, और रिकमेंडेशन मैंने नहीं दिया था, स्टडी पर्पस के लिए मैंने आपको बताया था। बाकी अगर आप देखोगे तो ये इस जगह से लगभग सत्रह परसेंट के आसपास ऊपर है, ठीक है। और ठीक है, बाकी अगर किन्हीं के पास है, अगर किसी के पास है तो वो रख सकते हैं। सबसे सबसे पहले मैं बात करता हूँ शॉर्ट टर्म वालों के लिए, फिर आते हैं लॉन्ग टर्म वालों के ऊपर, ठीक है। तो देखो शॉर्ट टर्म वाले के लिए क्या है, कप एंड हैंडल पैटर्न है, रिटेस्ट करने आया है, बहुत अच्छी बात है। अगर आप इसका नेकलाइन मार्क करोगे तो नेकलाइन होता है two one three four point three के आसपास, ठीक है, ये वाला जो नेकलाइन है। अगर हम बात करें इसके स्टॉप लॉस के बारे में तो स्टॉप लॉस जो है कुछ इस जगह पे है। अब आप पूछोगे इस जगह पे स्टॉप लॉस क्यों, तो आपको पता है हैंडल के नीचे रखा जाता है। एंड यहाँ पे अगर हैंडल कुछ इस तरह से होता, देखो मैं आपको एक सिनेरियो बताता हूँ, अगर हैंडल कुछ इस तरह से होता, एक कप बना, एक हैंडल बना, दूसरा हैंडल बना, तो यहाँ पे आप एक स्टॉप लॉस रख सकते थे, देन यहाँ पे रख सकते थे, बट यहाँ पे जो हैंडल है उसका फॉर्मेशन थोड़ा अलग हुआ है। हैंडल का फॉर्मेशन इस तरह से हुआ है, एक छोटा हैंडल है एंड सेकंड वाला बड़ा हैंडल है। तो इस केस में आपको स्टॉप लॉस यहाँ रखोगे तो मुझे इसका कोई लॉजिक नहीं लगता है, बेकार का आपका स्टॉप लॉस चला जाएगा। तो मैं बोलूंगा यहाँ पे ही आप स्टॉप लॉस का रखो जो मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। एंड इसके पीछे एक और रीजन है, वो रीजन ये है कि यहाँ पे देखोगे तो पहले यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला था एंड देन उसी जगह से सपोर्ट मिला, ये पहला रीजन। एक और रीजन है वो ये कि अगर आप देखोगे यहाँ पे हल्का सा कंसोलिडेशन है, ठीक है, हल्का सा नॉइज है, एंड वो जो नॉइज है मैंने आपको क्या बोला था, अगर यहाँ पे आएगा, ठीक है, तो जो नॉइज है उसको कैसे पार करेगा, या तो यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा या तो यहाँ से डायरेक्टली आ करके ही ऐसे रेजिस्टेंस लेकर के भाग जाएगा। जहाँ पे नॉइज होता है वहां पे हमेशा ऐसा ही होता है, मैंने आपको काफी बार बताया हुआ है। तो देखो यहाँ पे फंसने का चांस मेरे को बहुत कम लगता है, ठीक है। पहली बात तो अगर मैं जेन्युइनली कहूँ तो मुझे इसमें स्टॉप लॉस हिट होने का चांस भी काफी कम लग रहा है, क्योंकि मार्केट सेंटीमेंट काफी पॉजिटिव है, ठीक है। और सेकंड बात ये कि यहाँ पे जो नॉइज है, ये नॉइज में इस तरह का कंसोलिडेशन अभी के मार्केट सिनेरियो में नहीं होगा। मतलब अभी जिस तरह से मार्केट बुल मार्केट स्टार्ट हो चुका है, इतने पॉजिटिव न्यूज आ रहे हैं, मार्केट ऑल टाइम हाई लगातार बढ़ाया जा रहा है, तो इन सब केसेस में मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पे जो है मार्केट इस तरह से फंसेगा किसी एक स्टॉक में, इस तरह में जो ये फंसेगा, ठीक है। तो जो भी है, अब यार आगे बात करते हैं कि इसका टारगेट क्या है, ठीक है। अब इसका टारगेट मैं आपको बताता हूँ। ये देखो, अगर आप यहाँ से मतलब बॉटम से इस हाइट को मेजर करोगे एंड उसको ऊपर लगाओगे तो टारगेट अराउंड 18% के आसपास आता है, ठीक है, 18% के आसपास टारगेट है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे मैंने एक बॉक्स बनाया हुआ है, ठीक है, और बॉक्स पे आप देखोगे तो सबसे पहला रेजिस्टेंस यहाँ पे मिला, उसके बाद रेजिस्टेंस यहाँ मिला, फिर यहाँ मिला, फिर यहाँ रेजिस्टेंस मिला। तो ये जो है काफी बार इसने रेजिस्टेंस प्रोवाइड किया है। तो यहाँ पे हो सकता है आके थोड़ा फंसे, ठीक है, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ क्या क्या हो सकता है। हो सकता है यहाँ पे आके थोड़ा फंसे, ठीक है, बट हाँ थोड़ा रेजिस्टेंस भी ले, ये भी हो सकता है। हो सकता है कि ये थोड़ा फंस करके यहाँ पे जाए, फिर ऐसे नीचे आ जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो जो भी है उसके बाद ये ब्रेकआउट तो देगा, ठीक है। जैसे मैंने कहा सेंटीमेंट पॉजिटिव है, देखो यार मार्केट सेंटीमेंट पॉजिटिव होता है तो कोई भी पैटर्न रहे, वो कप एंड हैंडल पैटर्न ना भी रहे फिर भी वो चला जाता है। एंड अगर मार्केट सेंटीमेंट ही पॉजिटिव नहीं होता है, मार्केट सेंटीमेंट ही नेगेटिव टाइप का होता है, तो कितना भी अच्छा कप एंड हैंडल पैटर्न हो वो फेल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा फंस सकता है या थोड़ा रेजिस्टेंस ले सकता है इस तरह से, लेकिन जब ब्रेकआउट देगा, ब्रेकआउट के बाद ये तो आपका टारगेट है। टारगेट कहाँ पे है मैं आपको जस्ट एक बार बता देता हूँ, two five seven, two five seven zero या टू फाइव सेवन टू के आसपास आप पकड़ लो, टू फाइव सेवन जीरो के आसपास। ओके सॉरी, वो टू फाइव सेवन जीरो नहीं है, my mistake, two five one eight two five one nine है, मैं सेवन और टू में कंफ्यूज कर रहा था, ठीक है।
तो थोड़ा उसे इग्नोर करना, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ एक बार, इसी वजह से 2519 के आसपास जो है ये टारगेट आ रहा है। लेकिन मैं आपको एक और प्लस प्लस पॉइंट बोलूंगा, ठीक है। अगर आप मान लो, ठीक है, अब जिस मैं क्या करने वाला हूँ, मैं क्या सोच रहा हूँ वो मैं आपको बता रहा हूँ, रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। इस तरह से मैं जो थॉट प्रोसेस बता रहा हूँ, मैं जो सोचने का तरीका बता रहा हूँ, इस तरह से आप भी सोच सकते हो, आप भी प्लान इस तरह से बना सकते हो कि ये होने पे ये करूँगा। देखो यार, यहाँ पे जब ये जाएगा ना तब बुल मार्केट आ चुका होगा या धीरे धीरे स्टार्ट हो जाएगा कुछ दिन बाद ही, ठीक है, क्योंकि बुल मार्केट का सिनेरियो तो चालू हो चुका है। और जब ये इस जगह पे जाएगा, बुल मार्केट आएगा ना, तो फिर आप जो है यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे नहीं रुकेगा, एकदम जाके यहाँ पे ही रुकेगा। मतलब आप जो है, हाँ हो सकता है एक दो दिन रुक जाए, बट देखोगे तो यहाँ पे रुकेगा नहीं, ठीक है। तो क्योंकि रेजिस्टेंस का एरिया कुछ खास है नहीं, मैं पीछे दिखा देता हूँ आपको, ये देखो पीछे आप देख लो, ये देखो कोई कोई है ही नहीं कुछ यहाँ पे, ठीक है ना, सीधा यहाँ है फिर यहाँ पे है। तो ये जो जगह है एक्स्ट्रा, ठीक है, मेरे हिसाब से ये जो यहाँ से एक्स्ट्रा जगह आपको दिख रहा है, यहाँ पे मेरे हिसाब से इजीली 26-25% आपके मिल सकते हैं। 18-19% पे तो टारगेट है, बट हाँ आप अगर चाहो तो दो चीज कर सकते हो, या फिर पूरा ही यहाँ पे बुक करो। कितना लेवल है तो टू टू सिक्स नाइन जीरो के आसपास का ये लेवल है, ये वाला लेवल, तो पूरा ही प्रॉफिट यहाँ बुक कर सकते हो। या अगर आप चाहो तो पार्शियल आधा आपने यहाँ बुक करा, आधा वहां बुक करा, या आपने डिवाइड कर लिया, ठीक है, मतलब ट्रेल कर लिया टारगेट को, जो भी कह लो, ठीक है। लेकिन हाँ एट द एंड वही है कि आपकी जो मर्जी आप करो। मेरा जो थॉट प्रोसेस था वो आप अगर समझे बहुत अच्छी बात है। मैंने सिंपल सा ये बोला कि अगर आप यहाँ पे एग्जिट करना चाहते हो कर सकते हो, बट यहाँ पे कुछ खास मुझे लगता नहीं रिजेक्शन इसे मिलेगा। ऐसा नहीं है कि टारगेट पहुंचने के बाद ये घूम जाएगा, नीचे आ जाएगा, क्योंकि सेंटीमेंट तब तक काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हो चुका होगा मार्केट में। तो ये हो सकता है यहाँ पे थोड़ा फंसे, देन यहाँ पे डायरेक्ट जो है जल्दी जल्दी यहाँ पहुंच जाए, तो थोड़ा आप वेट करके देख लेना क्या होता है। हाँ अगर फंस रहा है देन एग्जिट कर देना। चलो यहाँ पे हमने शॉर्ट टर्म के बारे में काफ़ी बात कर ली, एक बार लॉन्ग टर्म वालों के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो सिंपल मैं आपको बताता हूँ, अगर आप लॉन्ग टर्म में यहाँ पे एवरेज अप करना चाहते हो, ठीक है, एवरेज अप होगा क्योंकि ऑब्वियसली आपने यहाँ गए, गए होगे आप, तो एवरेज अप होगा। अगर आप चाहते हो एवरेज अप करना, कोई दिक्कत नहीं, आप कर सकते हो, बट यहाँ पे मेरे हिसाब से उतना अच्छा अपॉर्चुनिटी नहीं है एवरेज अप करने के लिए, ठीक है। हाँ अगर आप चाहो तो कर सकते हो, जैसे मैंने कहा कि भागेगा बहुत अच्छी बात है, तो अगर आप एवरेज अप करना चाहते हो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ अगर अपॉर्चुनिटी बेसिस पे बात करूँ लॉन्ग टर्म के हिसाब से, देखो शॉर्ट टर्म मैंने आपको बता दिया अपॉर्चुनिटी, लॉन्ग टर्म के बेसिस पे उतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी मुझे यहाँ पे नहीं लगती है, ठीक है। एंड सेकंड चीज़ ये कि अगर आप चाहते हो यहाँ पे फ्रेश बाइंग करना, तो मैं आपको बोलूँगा फिर से वही बात, करना है कर सकते हो, बट मैं होता तो यहाँ पे फ्रेश बाइंग बिल्कुल भी नहीं करता, मैं और दूसरी कंपनीज देखता जो अपने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे अवेलेबल है।
और जैसे मैंने कहा कि आ, करना है कर सकते हो, लेकिन मुझे कुछ खास कुछ अच्छा अपॉर्चुनिटी नहीं दिख रहा है, मतलब जो एक अट्रैक्टिव अपॉर्चुनिटी होता है वो मुझे नहीं दिख रहा है। अपॉर्चुनिटी तो है बट अट्रैक्टिव बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी नहीं है। और यहाँ पे जो है जैसे मैंने कहा कि जो भी है कर सकते हो, सेलिंग का तो कोई बात ही नहीं आता है, होल्ड तो करना ही है। बाइंग का मैंने आपको बता दिया। एक और चीज़, अगर कोई यहाँ पे फ्रेश बाइंग के लिए एंटर कर रहा है और वो उसका ऐसे मान लो नीचे आके स्टॉप लॉस हिट हो गया, ठीक है, सबकी बात करनी होती है यार, अगर मैं टारगेट टारगेट बात करूँ और स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो वो भी तो देखना, स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है। तो अगर स्टॉप लॉस हिट हो गया, आप सिंपल सा क्या करना, अगर स्टॉप लॉस हिट हुआ, ठीक है, उसके बाद वेट करना, इस, इस जोन के आसपास जब आएगा तब आप थोड़ा सा और एवरेज डाउन कर सकते हो, ठीक है। आपको स्टॉप लॉस पे बेचना नहीं है, लॉन्ग टर्म वालों को मैं बोल रहा हूँ, लॉन्ग टर्म वाले स्टॉप लॉस पे बेच करके मत निकल जाना, क्योंकि जो है स्टॉप लॉस जो है वो शॉर्ट टर्म वालों के लिए होता है। एंड अगर ये और नीचे आता है यहाँ पे तब तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी। बट अगर मैं लेजिटली कहूँ, मुझे लगता है यहाँ तक आने का कोई भी चांस नहीं बनेगा। और हाँ, अगर आता है बहुत अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन हाँ मेरे हिसाब से फिलहाल तो सिनेरियो ऐसा नहीं बन रहा है। जो भी हो, एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। हर दिन की बात है भाई, आपको भी याद हो चुका होगा क्या क्या करना है। और हाँ, वही बात मैं फिर से बोलूँगा, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आपको जो करना है करो, लेकिन अपने रिसर्च, अपने ड्यू डिलीजेंस, अपने अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से करना। मेरे हिसाब से, मेरे तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, एजुकेशनल पर्पस का वीडियो था ये है पहली बात। दूसरी बात ये कि कमेंट सेक्शन में आप अगर जस्ट आपको अगर कोई स्टॉक के बारे में कुछ एनालिसिस कराना है, बिजनेस जानना है, कुछ भी जानना है, आप कमेंट कर सकते हो, उसका नाम एंड लिख सकते हो कि इसके ऊपर वीडियो बनाइए, ये जानना है मुझे, ये जानना है, तो उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा। तो बस एंड करते हैं वीडियो को, और एज यूजुअल शेयर कर देना वीडियो को। Bye bye and thanks for watching.